दोस्तों, आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबा दें, क्योंकि हम लाते रहते हैं नए नए business ideas और नई नई जानकारी केवल आपके लिए।
दोस्तों, जो बात करने जा रहे हैं chain link fence का business शुरू कर कैसे आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं, कैसे ये business होगा। आगे मैंने इस दोस्तों बता दूं, अगर आप इस टेक्नोलॉजी बेस्ड साउंड मेकिंग इलेक्ट्रिक जाना चाहते हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आज हम इस आइडिया की नहीं बल्कि एक रियलिटी की बात करें, कैसे business किया जाता है, कैसे प्रॉफिट कमाया जाता है। जैसा कि हम सब जानते हैं business तो बहुत है और business में काफ़ी प्रॉफिट भी होता है। बहुत से लोग business कर हजारों लाखों की कमाई भी कर रहे हैं। अब तो सरकार भी काफ़ी मदद कर रही है business को करने में, तो अपना business करना बहुत ही आसान हो गया है। ऐसा ही एक business है chain link fence का business. इसकी काफ़ी डिमांड है, ये खेतों में बाड़ करने में काम आती है और रोड साइड इसको लगाया जाता है। इसका मेन काम सिक्योरिटी का है। बहुत ज़्यादा डिमांड होने के कारण इसमें प्रॉफिट भी अच्छा होता है। ये एक सदाबहार business है, बहुत कम ही लोग इसका business कर रहे हैं, पर जो कर रहे हैं वो अच्छी खासी कमाई भी कर रहे हैं। आप भी इसी का business शुरू कर अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। कैसे होगा ये business? दोस्तों इस business को करने के लिए आपको किसी प्रकार की पढ़ाई की जरूरत नहीं है, ना ही किसी एक्सपीरियंस की। आप इसे अपने घर से ही शुरू कर सकते हैं। इसके लिए आपको 11 से 12 लाख के इन्वेस्टमेंट की जरूरत होगी। इससे आप chain link fence machine ले सकते हैं। ये मशीन ग्यारह लाख पचास हजार की है। इसमें से आपको 30% गवर्नमेंट से सब्सिडी मिल जाती है, यानी ये एक ज़बरदस्त business है। आप इसके लिए बैंक से लोन भी ले सकते हैं। इसका रॉ मटेरियल यानी जो वायर्ड रोल्स होते हैं वो आपको आप तक सब खर्च मिलाकर चालीस रुपये प्रति किलो पहुंचता है। chain link fence का business ग्लोबल business है। इसकी india में काफ़ी डिमांड है। जैसे जैसे india डेवलप हो रहा है गवर्नमेंट भी फेंसिंग लगा रही है। चेन फेंसिंग मशीन को हैंडल करना बहुत ही आसान है, कोई भी इसे हैंडल कर सकता है। जैसी कस्टमर की रिक्वायरमेंट है वैसी ही आप चेन फेंसिंग बना सकते हैं। वायर का एक कोयल होता है, उसे मशीन में लगाया जाता है और वो डाई तक जाता है। जिस साइज की चेन फेंसिंग बनानी है उस हिसाब की डाई लगानी पड़ती है। फिर इसका रोल बनाया जाता है और आप इसे मार्केट में सेल कर सकते हैं। इसका रॉ मटेरियल लोकल में मिल जाता है। रॉ मटेरियल के कॉन्टैक्ट नंबर आपको मशीन विक्रेता से मिल जाएंगे। चालीस रुपये प्रति किलो का रॉ मटेरियल आप तक पहुंचता है और आपकी तीन रुपये मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट रहती है, जिसमें लेबर, मेंटेनेंस, पावर आदि आती है। इसकी मार्केट में सेल होती है तिरपन रुपये प्रति किलो के हिसाब से, यानी आप प्रति किलो आठ से दस रुपये मुनाफा कमा सकते हैं। इस मशीन से एक घंटे से एक सौ बीस किलो प्रोडक्शन कर सकते हैं, यानी आप इस मशीन से हर महीने लाखों की कमाई कर सकते हैं। इसकी डिमांड ज़्यादा है और मैन्युफैक्चरर कम है। आप आसानी से इसे बेच सकते हैं। गवर्नमेंट के टेंडर भी आते हैं, आप उसे भरकर टेंडर ले सकते हैं। आप प्राइवेट टेंडर भी ले सकते हैं। ये खेतों में भी लगाया जाता है। एक्सप्रेस हाईवे ये दोनों साइड लगता है। गवर्नमेंट का ये रूल आ गया है। ज़मीन की सिक्योरिटी के हिसाब से फेंसिंग लगाई जाती है। अपनी सिटी और पास की सिटी में हार्डवेयर वालों से भी सेल कर सकते हैं। आप डायरेक्ट खेतों में भी इसे सेल कर सकते हैं। इसके लिए गवर्नमेंट का लाइसेंस लेना पड़ता है। small scale industry का लाइसेंस लेना पड़ता है। जिला उद्योग केंद्र से लाइसेंस लेकर business शुरू कर सकते हैं। इसमें ये थर्टी परसेंट सब्सिडी गवर्नमेंट से मिल जाती है। ट्रेनिंग भी आपको मशीन विक्रेता से मिल जाती है। सब्सिडी के लिए आपको सीए से प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाकर जिला उद्योग में जाकर बैंक में थ्रू लोन ले सकते हैं और सब्सिडी ले सकते हैं। मशीन विक्रेता के कॉन्टैक्ट नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर पूरी जानकारी ले सकते हैं और मशीन ले सकते हैं। ध्यान रखें दोस्तों ये बातें, होलसेल और सप्लायरों से जानकारी बनाकर रखें, हेल्परों को सैलरी टाइम पे दें, प्रॉपर ट्रेनिंग लेकर ही business शुरू करें। इस काम में उधारी बिल्कुल भी ना करें। बाकी सब जानते हैं दोस्तों क्या क्या करना होता है।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो लाइक शेयर कमेंट करें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस के अपलोड की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जिन्होंने पहले से चैनल सब्सक्राइब कर लिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपसे फिर मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।